हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज हम जीके और जीएस का सेक्शन वाइज टेस्ट लगाने वाले हैं, जिस टाइप से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। भाग एक में हमारा सामान्य ज्ञान होगा, जिसके अंदर सामान्य ज्ञान के पंद्रह प्रश्न होंगे, और भाग दो जो है उसके अंदर सामान्य विज्ञान होगा, जिसके अंदर सामान्य विज्ञान के भी पंद्रह प्रश्न होंगे। यानी कि पूरे तीस प्रश्नों का आपका एक मॉक टेस्ट लगेगा। सभी को अपना टेस्ट लगाना है। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपके आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या तीस है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं आज 25 क्वेश्चन राइट करने का। लैंग्वेज हमारी हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगी। तो सेक्शन ए आपके सामने है, सामान्य ज्ञान एक से पंद्रह प्रश्न। पहला प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर, दक्षिण कोरिया की राजधानी का नाम क्या है? प्योंगयांग, सियोल, निकोसिया या फिर दशमिक। What is the name of the capital of South Korea? Answer match करेंगे। अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दिया है, सियोल आपका करेक्ट आंसर होगा। आपको ऐसे ही आंसर मैच करते जाना है और मेरे से पहले आपको आंसर देने का प्रयास करना है। अगर आपसे उत्तर कोरिया की राजधानी बोलेगा तो उत्तर कोरिया की राजधानी होगी प्योंगयांग। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने स्क्रीन पर, अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? Ayodhya is situated on the banks of which river? Option है झेलम नदी, भागीरथी नदी, सरयू नदी या फिर गोमती नदी। तो आंसर मैच कीजिएगा। अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन सी को आंसर दिया है, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। साथ में आपको गोमती का पता होना चाहिए। लखनऊ और जौनपुर शहर गोमती नदी के किनारे स्थित हैं। झेलम नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? तो श्रीनगर स्थित है। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है स्क्रीन पर। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर से किसने नेतृत्व किया था? खान बहादुर खान, राव तुलाराम, नाना साहेब या फिर Kunwar Singh. Question super important, answer match करेंगे। अगर आपने इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी को दिया है, नाना साहेब, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, बैसाखी किस धर्म का प्रमुख त्योहार है? सबसे आसान प्रश्न है और मुझे नहीं लगता कि ये वाला प्रश्न किसी भी स्टूडेंट का गलत होगा। आंसर मैच करो। क्या आप सभी ने यहाँ पे ऑप्शन सी को आंसर दिया है? बैसाखी जो है यह सिख धर्म का प्रमुख त्योहार है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने स्क्रीन पर, राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई? When was the Brahmo Samaj founded by Raja Ram Mohan Roy?
आंसर मैच करो, क्या आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? सन 1828 में राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है स्क्रीन पर। लाला लाजपत राय को जाना जाता है। ऑप्शन है आपके सामने हरियाणा हरिकेन, बंगाल का शेर, पंजाब केसरी या फिर little master. Very very important है, जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का। आंसर मैच करेंगे। अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन सी को आंसर दिया है पंजाब केसरी, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। साथ में हरियाणा हरिकेन पता होना चाहिए, ये कौन है? भूतपूर्व क्रिकेट कप्तान कपिल देव, राइट। अब बंगाल का शेर दो लोगों को बोला जाता है। अगर आपको गवर्नर जनरल की बात करेगा तो आपको ध्यान रखना है लॉर्ड वेलेजली, इसको बंगाल का शेर बोलते थे। और एक और है बंगाल टाइगर, कौन है? सौरव गांगुली है, आपको ये भी ध्यान रखना है। क्लियर? लिटिल मास्टर सभी को पता होगा, सुनील गावस्कर। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके सामने स्क्रीन पर। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? ऑप्शन है Forward Bloc, Simon Commission, Morley Minto Act या इनमें से कोई नहीं। Which party was founded by Subhash Chandra Bose after leaving the Congress in 1939? Answer match करेंगे, सभी ने आंसर करेक्ट दिया है। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? चलिए क्वेश्चन नंबर आठ है आपके सामने। भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और वेरी वेरी स्टैटिक है। Which state has the longest coast line in India? Answer match करेंगे। अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दिया है गुजरात, आपका करेक्ट आंसर होगा। इसी में दो तीन क्वेश्चन और बनते हैं, उनको ध्यान से देखिएगा। सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? गुजरात है। सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य अगर आपसे पूछेगा तो आपको गोवा आंसर करना है। आंध्र प्रदेश भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकता है कि प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य, तो आपको आंसर करना है आंध्र प्रदेश। एक क्वेश्चन और बन सकता है कि सबसे लंबी तटरेखा वाला केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरी, तो आपको आंसर करना है अंडमान। क्लियर है सभी को? चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है। रामेश्वरम मंदिर डैश में स्थित है। Rameswaram temple is located in which? Gujarat, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Odisha.
तो रामेश्वरम मंदिर कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस है आपके सामने स्क्रीन पर, सन 1921 में हड़प्पा की खोज किसने की? Who discovered Harappa in the year of 1921? Option R D Banerjee, Yajnadatta Sharma, Dayaram Sahni या फिर आर एस बिष्ट। क्या आंसर करोगे? ऑप्शन आपका यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा। दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा की खोज की थी। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। किस संविधान संशोधन के तहत संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर देंगे। ऑप्शन आपके सामने है, अगर समय चाहिए तो सेशन को ज़रूर रोकिएगा। राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी रहेगा, चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978। इसके तहत संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया और यह एक विधिक अधिकार बन गया है। इसको अब 300 ए अनुच्छेद के अंतर्गत डाला गया है। क्लियर? क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 12 है आपके सामने, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर देंगे। Which is the state with the lowest population density? Answer match करेंगे। अगर आपने ऑप्शन डी को आंसर दिया है, अरुणाचल प्रदेश आपका राइट आंसर होगा। अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व ओनली 17 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो ये आपका बिहार है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने स्क्रीन पर आंसर देंगे। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके आर्मी क्लर्क के एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन पूछा जा चुका है। Who has established Vishwa Bharati University? Option बोल देते हैं वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस, अरविंद घोष या फिर रविंद्रनाथ टैगोर। अगर आपको विश्व भारती विश्वविद्यालय बोले या फिर ओनली विश्व भारती ही बोले तो आपको आंसर करना है ऑप्शन डी रविंद्रनाथ टैगोर। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर किया है? नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने स्क्रीन पर आंसर देंगे। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? Where is Humayun tomb located? Answer जल्दी से दीजिएगा और आंसर मैच करेंगे। अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन सी को आंसर दिया है दिल्ली, आपका करेक्ट आंसर होगा। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। लाहौर में किसका मकबरा है? तो जहांगीर का मकबरा लाहौर में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपके सामने, भारत में समुद्र तट रेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है?
राइट आंसर मैच करेंगे। अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दिया है नाइन, आपका आंसर करेक्ट होगा। भारत में नाइन ऐसे राज्य हैं जो समुद्र तट से बिल्कुल सटे हुए हैं। क्लियर? तो यहाँ पे आपका सेक्शन ए कंप्लीट होता है। स्टार्ट करते हैं सेक्शन बी आपके सामने 16 से 30 प्रश्न, very very important. Question number 16 है, पौधे किस विधि से भोजन का निर्माण करते हैं? ऑक्सीकरण, अवकरण, प्रकाश संश्लेषण या फिर संघनन। बिल्कुल यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण विधि द्वारा पौधे भोजन का निर्माण करते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है जी आपके सामने, जल्दी से आंसर देंगे। मलेरिया किसके द्वारा होता है? ऑप्शन आपके सामने है, प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिएगा मलेरिया जो है यह एक परजीवी के द्वारा होता है, यानी कि प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाला एक रोग है और ये होता है मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ आपको डेंगू पता होना चाहिए। डेंगू जो है यह एडिस के कारण होता है। सीसी मक्खी के द्वारा कौन सा रोग होता है? तो ये होता है आपका निद्रा रोग, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। एच फाइव एन वन से क्या होता है आपका बर्ड फ्लू होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ चलते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर हड्डियों और दांतों में मुख्य रूप से कौन सा रसायन होता है? Which chemical is mainly present in bones and teeth? Option है मैग्नीज, कैल्शियम, नाइट्रोजन, ग्रेफाइट। जल्दी से आंसर दीजिएगा। तो आंसर मैच करेंगे। अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दिया है कैल्शियम, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? लास्ट में सभी का स्कोर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए कि आपका स्कोर कितना है, और सेक्शन वाइज कमेंट करना कि ये सेक्शन ए में आपका स्कोर कितना है और सेक्शन बी में आपका स्कोर कितना है, राइट। और लास्ट में टोटल कमेंट करना कि टोटल कितना हुआ है। और टोटल कमेंट करने से पहले आपको one by four negative marking साथ में लगा लेना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, लॉ ऑफ फ्लोटिंग का सिद्धांत किसने दिया? Who gave the principle of law of floating? Newton, Faraday, Archimedes या फिर चार्ल्स डार्विन। बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन सी रहेगा आपका। आर्किमिडीज ने लॉ ऑफ फ्लोटिंग का सिद्धांत दिया था। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? और इन तीस प्रश्नों के बाद एक प्रश्न आपको मिलेगा होमवर्क के लिए, तो होमवर्क भी लेकर जाइएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने है, पालक के पत्ते में क्या प्रचुर मात्रा में होता है? What is abundant in spinach leaves? Sodium, iron, zinc, sugar.
तो पालक के पत्तों में या फिर हरी सब्जियों में सबसे अधिक प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व होता है आयरन। ऑप्शन बी जो है ये आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 है आपके सामने, भोपाल गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Methyl carbonate, methyl isocyanate, hydrogen sulphide, ethyl mercaptan. बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन बी रहेगा आपका, मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था भोपाल गैस त्रासदी में। क्वेश्चन नंबर 22 है आपके सामने, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव में होता है? Which non metal is liquid at room temperature? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन सी रहेगा, ब्रोमीन। ब्रोमीन जो है यह एक अधातु है जो कि सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में रहता है। आपसे अधातु पूछा है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपको बोलता कौन सी धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव में रहती है, तो आपका राइट आंसर होगा पारा। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर 23 है आपके सामने, एंटीमनी क्या है? धातु, अधातु, उपधातु, इनमें से कोई नहीं। What is antimony? बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, मेटालॉइड है, यानी कि एंटीमनी एक उपधातु है, आपको पता होना चाहिए। धातुओं के एग्जाम्पल, अधातुओं के एग्जाम्पल और उपधातुओं के एग्जाम्पल्स, ये सभी आपको पता होने चाहिए। एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चन जरूर बनता है। क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ चलते हैं, आपके सामने है, धातु के बर्तन में खाना बनाया जाता है क्योंकि यह ऊष्मा की अर्धचालक है, कुचालक है, सुचालक है या इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा, धातु के बर्तन में खाना इसलिए बनाया जाता है क्योंकि यह ऊष्मा की सुचालक होती है, गुड कंडक्टर होती हैं। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 25 है आपके सामने स्क्रीन पर, किस अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? अवकारक, अभिकारक, ऑक्सीकारक या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी रहेगा, अभिकारक बोलते हैं किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने स्क्रीन पर है, श्वसन में किस प्रकार की अभिक्रिया है? What type of reaction is there in respiration? ऊष्माक्षेपी, ऊष्माशोषी, संयोजन या फिर उपचयन और अपचयन अभिक्रिया।
तो श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? श्वसन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। ऑप्शन आपका ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर 27 है आपके सामने, जिनका पीएच मान सात से कम होता है क्या कहलाते हैं? Those whose pH value is less than seven are called. अम्ल, क्षार, उदासीन, इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। जिनका पीएच मान सात से कम होता है अम्ल कहलाते हैं, जिनका पीएच मान सात से अधिक होता है वो क्षार कहलाते हैं, और जिनका पीएच वैल्यू सेवन रहता है वो उदासीन कहलाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके सामने 28, पारे की परमाणु संख्या कितनी है? जल्दी से आंसर दे दो, क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। What is the atomic number of mercury? Option आपका यहाँ पर बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। पारे की परमाणु संख्या 80 है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? चलिए क्वेश्चन नंबर 29 है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? Which of the following is not a primary colour? लाल, पीला, हरा, नीला। तो प्राइमरी कलर आपको पता है लाल, हरा और नीला होते हैं। पीला जो है यह एक प्राइमरी कलर नहीं है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। और इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थर्टी है आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन आपको होमवर्क का दूंगा, होमवर्क लेकर जाइएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर देंगे, सबसे भारी धातु कौन सी है? Which is the heaviest metal? Option आपके सामने है, जल्दी से सभी को आंसर करना है। तो सबसे भारी धातु कौन सी है आपको पता होगा, वो होती है ऑस्मियम। ऑस्मियम का फॉर्मूला होता है, संकेत होता है ओ एस। ऑप्शन आपका डी राइट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? तो दोस्तों ये थे आपके top thirty very very important question. ये वाला क्वेश्चन आपका होमवर्क का है। पानी में हवा का बुलबुला किस लेंस की भांति कार्य करता है? अवतल लेंस, उत्तल लेंस, बेलनाकार लेंस या इनमें से कोई नहीं। आंसर इसका कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। कल की क्लास में हम इस प्रश्न का आंसर डिस्कस करेंगे स्टार्टिंग में। तो दोस्तों ये थे आपके टॉप थर्टी प्रश्नों का very very important section wise mock test. बताइएगा इस तीस प्रश्नों में आपका स्कोर कितना हुआ है। सेक्शन वाइज स्कोर कमेंट करना है कि सेक्शन ए में आपका इतना सही हुआ है, सेक्शन बी में आपका इतना सही हुआ है। टोटल आपके इतने नंबर बन रहे हैं one by four negative marking लगाने के बाद। क्लियर? तो मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।